जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हिंदू धर्म बहुत सारी मान्यताओं से भरा हुआ है। ऐसे में सभी धर्म की अपनी अपनी मान्यताएं हैं। वहीं हमारे हिंदू धर्म में पूजा के समय नारियल चढ़ाने का बड़ा ही महत्व है। कहते हैं कि हमेशा बहुत शुभ होता है नारियल चढ़ाना। इससे देवी देवताएं जो हैं वह प्रसन्न होती है। इन सभी में पूजा के नारियल अगर खराब निकल जाते हैं तो इसका अर्थ क्या होता है? कहते हैं कि नारियल को हर शुभ काम करने के लिए शुभ माना जाता है, क्योंकि नारियल को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। तो आइए जानते हैं, अगर नारियल खराब निकल जाता है तो भगवान आपको क्या संकेत देना चाहते हैं। तो इसके लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहे और संपूर्ण वीडियो का लाभ उठावें। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, प्रतिक्रिया में जय माता दी अवश्य लिखें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, नारियल फोड़ते समय खराब नारियल अगर निकल जाए तो भगवान ने इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लिया है, ऐसा समझना चाहिए। और यही कारण है कि नारियल अंदर से पूरी तरह से सूख चुका रहता है, पूरी तरह से खराब हो चुका रहता है। नारियल के खराब होने से आपकी जो भी मनोकामना है वह जल्द ही पूरी होती है और नारियल खराब होना मनोकामना पूर्ण होने का संकेत है। भगवान आपको ऐसा संकेत दे रहे हैं कि आपकी मनोकामनाएं जो हैं वह पूर्ण हो गई है या फिर पूर्ण होने वाली है, और आपके प्रसाद जो है भगवान ने भोग लगा लिया, आपके पूजा को भगवान ने स्वीकार कर लिया है। तो जब भी पूजा के समय पूजा करने के बाद आप नारियल तोड़ें और नारियल खराब निकल जाए तो कभी भी उदास नहीं होइए, क्योंकि यह एक शुभ संकेत है, आपको प्रसन्न होना चाहिए। वहीं अगर जब भी पूजा का नारियल सही निकलता है तो उस प्रसाद को अपने आसपास के लोगों में बांटना चाहिए और स्वयं भी उस प्रसाद को खाना चाहिए। ऐसा करने से लाभ मिलता है। तो दोस्तों, पूरा विश्वास है आपको आज का यह छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, प्रतिक्रिया में जय माता दी अवश्य लिखें। धन्यवाद। जय माता दी।